Smart and legal guidance. Download the application now.
नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताने वाला हूँ वन नेशन और वन इलेक्शन के बारे में। आप लोगों ने सुना होगा कि हर जगह आजकल ये चर्चा हो रही है कि वन नेशन और वन इलेक्शन होना चाहिए। इसका सीधा मतलब ये है कि आप लोग एज अ वोटर के तौर पे जो भारतीय हमारी नागरिक हैं और जो भारतीय जनता है, उनके पास एक अपना आ, सामने एक बिल इंट्रोड्यूस हो, हो सकता है और इसके ऊपर अभी चर्चा हो रही है तो बिल इंट्रोड्यूस होने के लिए भी ज़्यादा देरी नहीं लगेगी। इसका मतलब सीधे तौर पर यह है कि आप भारतीय जनता होने के नाते जब अपना वोट डालने के लिए जाओगे, यानी कि पूरे देश में जब इलेक्शन होगा, वन नेशन और वन इलेक्शन का बिल आ जाने के बाद में, एक्ट बन जाने के बाद में, तो इसके बाद में ये हो सकता ये होता है कि आपको लोकसभा का अगर चुनाव होगा उसमें भी आपको वोट डालना पड़ेगा और अगर आपका स्टेट असेंबली का चुनाव होगा उसमें भी आपको वोट डालना पड़ेगा। यानी कि पहले अब अभी हमारे देश के अंदर क्या होता है कि लोकसभा का चुनाव अपना अब, अब, अलग टाइम पीरियड के अंदर होता है और अलग अलग स्टेट के अपने विधानसभा के जो चुनाव होते हैं वो अलग अलग अपने टाइम पीरियड के अंदर होते हैं। जब उनका कार्यकाल खत्म होता है पांच साल का, तब जो है अपना इलेक्शन हो जाते हैं। जब लोकसभा का अपना कार्यकाल खत्म होता है, जब लोकसभा के अपना चुनाव होते हैं, तो अलग अलग सबका अपना अलग अलग टाइम पीरियड होता है। कभी अपना लोकसभा के चुनाव होते हैं हर पांच साल के अंदर, इसी टाइम पीरियड के अंदर कभी कोई स्टेट असेंबली यानी कि विधानसभा के अपने चुनाव आते हैं। तो अगर अभी हमारे देश में ऐसे ही अपना कार्यकाल अपना चलता है। मुद्दे वाली बात यह है कि One Nation One Election का सीधा मतलब यह है कि आपको अगर अपना वोट डालना पड़ेगा तो दोनों चीजों के लिए एक साथ वोट डाल दो भाई, बार बार आपको वोट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको लोकसभा के चुनाव के अंदर कौन रूलिंग पार्टी बनेगी उसके लिए अगर आपको चुनाव करना है तो एक बारी वोट डालो। आपकी स्टेट असेंबली के अंदर चुनाव होना है और कौन सीएम बनेगा, कौन विधानसभा के अंदर रूलिंग पार्टी बनेगी, एक बारी चुनाव कर दो, एक बारी इलेक्शन डाल दो भाई, बात खत्म। इसका मतलब होता है one nation one election, that's it. अब इसके अंदर जो है कुछ फायदे वाली बात हम बात कर लेते हैं जो अभी रिपोर्ट्स के दौरान हमारे को समझने को मिलती है। इसके अंदर सबसे पहले फायदे की बात यह होती है कि जब हमारा लोकसभा का चुनाव होता है तो उसकी अपनी जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है और जो सरकारी अपने कर्मचारी होते हैं उनकी अपनी ड्यूटीज लगती है इलेक्शन को अच्छे से इंप्लीमेंट कराने के लिए। ऐसे ही अपना कोई लोकसभा का चुनाव खत्म होगा, फिर कोई दूसरे स्टेट का अपना विधानसभा का अपना चुनाव होगा, उसके लिए फिर सरकारी विभाग के जो कर्मचारी होते हैं उनकी ड्यूटीज लगाई जाती है, पुलिस ऑफिसर्स की ड्यूटीज लगाई जाती है। दूसरी बात यहाँ पे एक मुद्दे वाली बात यहाँ पे इन्होंने एक करी है कि भाई अगर लोकसभा का चुनाव होता है तब यहाँ पे खर्चा ज्यादा होता है देश के सरकारी खजाने में से। अगर कोई स्टेट असेंबली यानी कि विधानसभा का अपना चुनाव होता है तो उसको भी तो हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा ही गवर्नेंस में कंडक्ट करवाना पड़ता है, उसके लिए भी भाई सरकारी विभाग के द्वारा अपना खर्चा ज्यादा होता है और सरकारी खजाने में से ज्यादा खर्चा देना पड़ता है। ये एक अपना फायदे वाला पॉइंट रिपोर्ट्स के मुताबिक बताया गया है। और यहाँ पे अब इसका नुकसान क्या होगा भाई, देखो नुकसान इसके अंदर ये हो सकता है कि पहले अब, अभी अभी की मैं बात करूं तो नुकसान सबसे बड़ा ये हो सकता है कि जो इलेक्शन होते हैं ना अपना अलग अलग स्टेट वाइज, विधानसभा वाइज, तो जो अपनी रूलिंग पार्टी होती है और जो अपनी अपोजिशन पार्टी होती है उनके पास अपना एक ड्रॉप, अपना पॉइंट्स गिनवाने का अपना टाइम पीरियड रहता है कि भाई देखो मैंने पांच साल के अंदर ये काम करा है, ये पॉजिटिव काम करा है, ये नेगेटिव काम करा है। अब भारतीय जो जनता होती है भारत की, उनके ऊपर अपना चॉइस अपना पास रखने में अपना फायदा रहता है कि भाई ये सरकार जो अभी रूलिंग पार्टी में थी ना, आ, इनके पास अपना इन्होंने पांच साल के अंदर कार्यकाल के अंदर ये काम अपना अच्छा करा, ये काम बेकार करा, इस वजह से मैं रूलिंग पार्टी को दोबारा जिता के रूलिंग पार्टी बना सकता हूं, या जो दूसरी पार्टी है उसको मैं अपना चांस देना चाहता हूं अपना पर्टिकुलर रूलिंग पार्टी के अंदर आने के लिए। तो पहले ये जब इलेक्शन का टाइम पीरियड आता था, जब ज्यादा काम होता था, तब लोगों को इंट्रोड्यूस करने में ईजी रहता था कि कौन सी सरकार को हम वोट दे या ना दे। अब क्या होगा कि भाई एक बारी का आपको इलेक्शन आएंगे हर स्टेट के, मतलब एक ही बारी, अब वो अपना अच्छा काम करे या बुरा काम करे, आपको बस उस पर्टिकुलर टाइम के अंदर ही वेट करना पड़ेगा। और यहां पर जो है पर्टिकुलरली पूरी की पूरी देश के अंदर एक ही चुनाव होगा, जो कि एक यहां पे एक ड्रॉबैक वाली बात है कि अब जब इलेक्शंस में यहाँ पे फोकस होगा। और दूसरी बात, यहाँ पे एक ना बायसनेस भी आ सकती है कि भाई जो सेंटर के अंदर सरकार बैठी है ना, उसके पास ही ज्यादातर वोट्स जाएंगे ही जाएंगे, कि अगर लोकसभा में अगर जो भी सेंट्रल सेंट्रल गवर्नमेंट जीतेगी वही अपना इंफसाइज करेगी कि हाँ स्टेट में हमारे राज्य हमारी ही सरकार बने। क्योंकि जब यहाँ पे लोकसभा के एक ही टाइम पे इलेक्शन होंगे, एक एक ही टाइम पे इलेक्शन होने के बाद यहाँ पे अपना इंफसाइज करना एक ही पर्टिकुलर सरकार के ऊपर अपना रूलिंग पार्टी में, मैं कोई एक पार्टी के बायसनेस के बारे में नहीं बोल रहा, जो पार्टी अपना सेंटर में बैठेगी उसके पास अपनी पावर ज्यादा रहेगी। इन अगर मैं प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता हूं। अब यहाँ पे खर्चे की भी बात मैंने आपको बता दी है, बट जो अपने पर्टिकुलर अपने अदर रूलिंग पार्टीज हैं, अगर अदर अपोजिशन लीडर्स हैं, उनके द्वारा ये बोला गया है कि भाई ये अपना जो बिल है ये बहुत बेकार है, अगर ये देश के अंदर आ गया तो ये पूरे के पूरे कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ होगा। और अगर मैं अपना एक कानूनी, अगर मैं एक पर्टिकुलर छात्र हूं उसके बेसिस पे अगर मैं बात करूं तो यहां पर अगर वन नेशन वन बिल लाना है तो सरकार ऐसा ला सकती है, बट उसके अंदर आ, सरकार को जो है अपना आर्टिकल नंबर 83 के अंदर अमेंडमेंट करना पड़ेगा, 85 के अंदर अमेंडमेंट करना पड़ेगा जो पार्लियामेंट के इलेक्शंस के बारे में बात करता है, कार्यकाल के बारे में बात करता है। और यहां पे जो है 172 के अंदर अपना अमेंडमेंट करना पड़ेगा, 174 के अंदर अमेंडमेंट करना पड़ेगा जो स्टेट असेंबलीज के इलेक्शंस के बारे में बात करता है, स्टेट असेंबली के कार्यकाल के बारे में बात करता है। और एक फाइनल अपना आर्टिकल के अंदर अमेंडमेंट करना पड़ेगा रूलिंग पार्टी को सेक्शन आर्टिकल नंबर 356 के अंदर जो अपना इमरजेंसी की स्टेट इमरजेंसी के बारे में बात करता है, इसके अंदर भी यहां पे अमेंडमेंट लाना पड़ेगा। अगर ये अमेंडमेंट अपना सही तौर पे हो जाते हैं तो उस केस में यहां पे one nation one bill introduce किया जा सकता है। साथ ही में इसको अगर पास कराना है ना, ये वन नेशन वन बिल को अगर पास कराना है तो इसके अंदर यहां पर रूलिंग पार्टी को अपना बिल को पास कराने के लिए 16 विधानसभा का सपोर्ट लगेगा, सोलह स्टेट असेंबलीज का सपोर्ट लगेगा। उसके बाद भी यहां पर पर्टिकुलर अपना अगर वन नेशन वन बिल आ जाता है, इसका two two raise to three का यहां पे वोटिंग की मेजोरिटी यहां पर पास कराने के लिए दोनों हाउसेस के अंदर लगेगी। अगर यहां पे जो है दो तिहाई तीन कि अगर मेजॉरिटी यहाँ पे लोकसभा और राज्यसभा के अंदर मिल जाती है, तब हम बोलेंगे कि हाँ यार, यहाँ पे One Nation One Election का जो ये बिल है ये पास हो चुका है और देश के अंदर अब वन नेशन वन बिल का अपना पर्टिकुलर कार्यकाल अपना शुरू हो गया है। यानी कि पूरे देश के अंदर एक ही इलेक्शन होगा, वो लोकसभा का होगा और साथ में स्टेट असेंबलीज का होगा, याद रखिएगा। अब आप लोग मेरे को अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताइएगा कि आप लोग फॉलोअप करते हो, आपको क्या लगता है कि यहां पर अगर One Nation One Election आएगा तो ये आप लोगों के लिए फायदेमंद चीज रहेगी या आप लोगों के लिए बेकार चीज रहेगी? बट यहां पे अगर मैं आम जनता के तौर पर बात करूं तो यहां पर चेंजेस आने चाहिए या चेंजेस नहीं भी आने चाहिए, ये अलग अलग सबका अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है। बट आप लोगों का आ, क्या पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा इस पर्टिकुलर कंटेक्स्ट के रिगार्डिंग, ये कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताएगा। साथ ही में जो मैंने आपको आर्टिकल्स बताए हैं ना, एज अ लॉ स्टूडेंट अगर आप अपना कहीं पे भी प्रिपरेशन कर रहे हो कोई भी एग्जाम्स के लिए, जुडिशरी हो सकता है, एपीओ हो सकता है, जीएलओ हो सकता है और अदर कोई भी लॉ ऑफिसर एग्जाम हो सकता है, तो याद रखिएगा ये One Nation One Election का अपना एसे राइटिंग के तौर पर जरूर आएगा आपके एग्जाम्स के अंदर। दूसरी बात, आपको जो मैंने आपको आर्टिकल्स बताए हैं 83, 85, 172, 174 एंड 356, इन आर्टिकल्स को आप जरूर पढ़िएगा। ये पर्टिकुलर क्वेश्चन वाइज अगर मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं, बीइंग एन एग्जामिनर के लिए या पेपर फ्रेमर के तौर पे मैं ये क्वेश्चन जरूर दूंगा जुडिशरी एग्जाम्स के लिए। तो इसके ऊपर आप थोड़ा सा एसे राइटिंग में भी अपना वर्क करिएगा One Nation One Election के लिए। और साथ ही में जो भी हमारी रूलिंग पार्टी है ना, बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी, इनका कहना है कि भाई हमने जहां 2014 के अपने मैनिफेस्टो के अंदर भी, इलेक्शन के मैनिफेस्टो के इलेक्शन के मैनिफेस्टो में भी हमने ये बात क्लियर तौर पर बोली थी कि भाई अगर हमारी पार्टी रूलिंग में आती है, जीतती है, तो हम One Nation One Election के ऊपर चर्चा जरूर करेंगे। इनफैक्ट जो हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब हैं नरेंद्र मोदी जी, इनके द्वारा भी क्लियर तौर पर बोला गया है अपना संसद के अंदर अपनी स्पीच के दौरान कि One Nation One Election के ऊपर ना हम चर्चा चाहते हैं, एटलीस्ट चर्चा तो हो। तो चर्चा जैसे हमारी होगी उसके बाद आप अपने पक्ष रखिएगा, अपने व्यूज रखिएगा कि आप क्या चाहते हो, और फिर हम अपने व्यूज रखेंगे, दोनों का अपना पॉइंट रखने के बाद में एक कंक्लूजन निकाला जाएगा। ये यहां पे बोला है और अपोजिट जो अपोजिट पार्टी है, अपोजिशन वाली पार्टी है, वो इसका विरोध कर रही है। अब आप लोग क्या कर, अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखते हो कि आप सपोर्ट में हो या विरोध में हो, तो आप लोग मुझे अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताएगा। साथ में वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना। बिल्कुल सीधे शब्दों में मैंने आपको One Nation One Election के बारे में एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।